गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स ठीक है, हम आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में Lucent Lucent का भाग तेईस पढ़ रहे हैं। कौन सा Lucent का भाग तेईस आप लोग पढ़ रहे हैं Lucent का भाग। आपने लास्ट वाली क्लास में ये पढ़ा था, नंदवंश के बारे में पढ़ा था। अब हम इसमें पढ़ेंगे नंदवंश में जो सिकंदर समकालीन राजा कौन थे, धनानंद, उनके सम सिकंदर आया था, उसके बारे में अपन पूरा पोर्शन पढ़ते हैं। ठीक है, सिकंदर के बारे में कि सिकंदर कब आया, क्यों आया, इसमें इसमें अपन का टॉपिक आज क्या करेगा। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जो भी आपके लोग दोस्त रहेंगे उन लोगों को भी बोलिए, आप शेयर कीजिए कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसमें कंटेंट अच्छा मिलता है। आप लोगों को पीडीएफ भी चाहिए तो पीडीएफ भी मिल जाएगी, मगर आप लोगों को पहले आप लोग मेरा टारगेट है कि 500 व्यू आने चाहिए इस पर, कम से कम 500 व्यू आने चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, और कम से कम में आप 100 व्यू ले आइए तो मैं आपको इसकी पीडीएफ भी दूंगा। हम पढ़ेंगे प्राचीन काल। कौन सा प्राचीन काल? प्राचीन काल में पारसिक, प्राचीन काल में पारसिक एवं यूनानियों का आक्रमण, आक्रमण, यूनानी का आक्रमण। लाइन बेकार खींच दी। यूनानी का आक्रमण, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। भारत में प्रथम विदेशी आक्रमण किसने किया था? भारत में कौन सा? इंडिया में, इंडिया में फर्स्ट विदेशी आक्रमण, विदेशी आक्रमण। अब देखो भारत कितना बड़ा है, भारत इतना बड़ा है, ठीक है, इसमें और भी पोर्शन जुड़ा हुआ है इधर पे इस साइड, ठीक है। अब इसमें एक बात देखिए आप कि भारत में प्रथम विदेशी आक्रमण कौन करेगा? इस तरफ के राजा, तो देखो यहाँ पे कोई चीन था, ठीक है, वो उसमें कोई दिक्कत, उसमें मतलब वो इतना वो कुछ ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करता था इंडिया में उस टाइम। इस तरफ कौन था इस टाइम? इस तरफ ईरान थे और भी थे। तो पहला आक्रमण किसके द्वारा? यहाँ से हुआ। फर्स्ट आक्रमण किसके द्वारा हुआ? ईरान के राजा, कौन से? ईरान के, ईरान के हकमनी वंश से। कौन से? ईरान के हकमनी वंश के राजाओं द्वारा, के राजाओं द्वारा, राजाओं द्वारा क्या किया था? इंडिया पे पहला आक्रमण किया गया, जिस टाइम उस टाइम भारत कहते थे। मगर क्या हुआ था, देखो आक्रमण सबने किया पहली टाइम, मगर ये सफल नहीं हो पाए। क्या हुआ, ये सफल नहीं हो पाए, ये राजा क्या हुए यहाँ पे सफल नहीं हो पाए। इसके बाद क्या हुआ, भारत पर और भी आक्रमण हुए, ठीक है, और भी पोर्शन और भी यहाँ पे निकाल दें, और इसके बाद आक्रमण किए, ठीक है, इसमें सफल कौन हो पाया, डेरिया, डेरियस फर्स्ट ने आक्रमण किया और ये सफल हो गया। किसने, डेरियस फर्स्ट ने क्या किया, इस पर भारत पर आक्रमण किया और ये क्या हो गया, ये सफल हो गया। कौन हो गया, डेरियस प्रथम। क्या हो गया, यहाँ से भारत पर आक्रमण करने और भारत में घुसने के प्रयास में करने में सफ, प्रथम सफलता प्राप्त करती। इसने क्या किया डेरियस ने कि जब ये भारत को जीत लिया इसने, ठीक है, भारत को जीत लिया, इसने भारत को जीत लिया, तो इस भाग को उसने अपना बीसवां प्रांत बनाया। कौन सा अपना उसने, उसके बाद 19 प्रांत थे, जिसके बाद उसने बीसवां प्रांत बनाया, ठीक है। किसके द्वारा, डेरियस द्वारा इसने आक भारत पर आक्रमण किया इस विभाग पर, तो इसने इसने जीतने के बाद इसने क्या बनाया, भारत को अपना बीसवां प्रांत के रूप में घोषित कर दिया। और भारत पर प्रथम चढ़ाई करने वाला, देखो ये पॉइंट हो गया यहाँ से, ठीक है, इसमें मैपिंग ज़्यादा बड़ी हो गई, ठीक है, इसमें इस साइड का भाग हटा देते हैं। अब देखो इस साइड, जिस साइड का काम है उस साइड का ही पोर्शन अपन लोग लेते हैं। इन्होंने क्या किया, भारत पर क्या किया, आक्रमण किया और ये लोग जीत गए। इसके बाद, इसके बाद क्या हुआ, भारत पर प्रथम, भारत पर चढ़ाई करने वाला, भारत पर चढ़ाई करने वाला, भारत पर चढ़ाई करने वाला राजा, मतलब भारत पर चढ़ाई किसने की, मतलब ऊपर के पहाड़ी रास्तों से, यहाँ से यहाँ से चढ़ाई करने वाला राज्य राजा कौन था? चढ़ाई करने वाला राज्य किस कौन राजा प्रथम विदेशी कौन सा? फर्स्ट विदेशी, इनका नाम है साइरस। साइरस ने तीन सौ नहीं नहीं पाँच सौ अंठावन से पाँच सौ उनतीस ईसा पूर्व में क्या की इन्होंने? ईसा पूर्व में न कि भारत पर चढ़ाई कर दी, ठीक है, मगर ये जीत नहीं पाए इसको। भारत पर चढ़ाई की थी मगर ये भारत को जीत नहीं पाए, और इन्होंने अपना जीतने के बाद डेरियस ने जीतने के बाद इसको अपना राज्य बना लिया है। अब इसके बारे में किसके बारे में पढ़ते हैं तो अपन यहाँ पे ये हो गया अपना ख़त्म, इसका कोई मतलब नहीं है। अपन पढ़ेंगे अब कौन? डेरियस के बारे में, कि जो डेरियस ने इस चीज़ को जीता, किसको? भारत को जीता, जो अपना बीसवां प्रांत घोषित किया। तो डेरियस, सॉरी डेरियस प्रथम ने किसको? भारत को जीता। अब ऐसा तो होगा नहीं कि इन्होंने जीत लिया ये छोड़ दें, ठीक है, ऐसा तो होगा नहीं। इन्होंने इनके मतलब मरणोपरांत इनके पुत्र गद्दी पे बैठे, इसके पुत्र किसके? डेरियस के पुत्र बैठा गद्दी पे, जिसका क्या नाम था? जेरेकस। जेरेकस, जेरेकस ने क्या किया? भारतीय प्रांत का पूर्व, इन्होंने क्या किया? जेरेकस ने, जो कि डेरियस का पुत्र था, इन्होंने क्या किया? इस जो प्रांत में जो उन्होंने अपना बीसवां प्रांत बनाया था, इसको लेके इन्होंने क्या किया? डेरियस ने इस प्रांत को बनाया था, इसका पूर्ण उपयोग कर, इसका पूर्ण उपयोग किसके लिए किया? इन्होंने भारतीय सैनिकों भारतीय सैनिकों को क्या किया? लड़ने के लिए कहाँ भेजा? ग्रीस। हाँ, भारतीय सेना को लड़ने के लिए क्या भेजा, कहाँ भेजा गया? ग्रीस भेजा था। किसने भेजा था? इनके पुत्र, इनके पुत्र ने, जिसका क्या नाम था? जेरिकस। इसने भारतीय सैनिकों को लड़ने के लिए कहाँ भेजा था? ग्रीस भेजा था। ग्रीस ग्रीस भेजा था। ये इसका क्या है, पॉइंट है कि इन्होंने भारतीय सैनिकों को सबसे पहले लड़ने के लिए, मतलब भारतीय सैनिक सबसे पहले लड़ने के लिए बाहर कहाँ गए थे। यूपीएससी वगैरह क्वेश्चन में पूछा, पूछा जा सकता है कि सबसे पहले भारतीय सैनिकों को ग्रीस किसने भेजा था। ये डेरियस के पुत्र जैक जेरिक्स ने कहाँ भेजा था, बाहर, भारतीय सैनिकों को बाहर लड़ने के लिए भेजा था। ईरानियों के आक्रमण से, और इन्हीं के टाइम पे ईरानियों के आक्रमण के चलते, इन्हीं के टाइम में ईरानियों का आक्रमण। क्या हुआ था, इन्हीं के टाइम में इतना आक्रमण भारत पे चलता रहा पश्चिमी उत्तर से, मगर ये इसको संभाले रहा कि भैया आक्रमण हो रहा हम देख लेंगे। मतलब ये भारत के अंदर एंटर कोई नहीं कर पाया, भारत में एंटर किया मगर उतने ही उसमें सीमित होगा, ये आगे नहीं बढ़ पाए। मगर ईरानियों के लगातार आक्रमण से क्या हुआ, एक लिपि का वो हुआ, खरोष्ठ, खरोष्टी लिपि, लिपि का प्रचार हुआ। खरोष्ठ लिपि का क्या हुआ, एक प्रचार, प्रचार हुआ, खरोष्ठ लिपि का प्रचार हुआ। और एक और लिपि का प्रचार हुआ, यहाँ पे एक और लिपि का प्रचार हुआ। कौन सी लिपि है, अरमेइक लिपि, अरमेइक लिपि का भी प्रचार हुआ। मतलब इनके आक्रमण के चलते हुए दो लिपियों का भी प्रचार हो गया, क्योंकि पश्चिमी उत्तर भारत में पश्चिम जो ईरानी लोग होंगे वो और इंडियन लोग हैं उनके बीच क्या हुआ संबंध। अब देखो कोई भी है, जब आक्रमण होते रहते होते रहते कोई आएगा यहाँ जीते कुछ वहाँ जीतेंगे, इसके चलते हुए इन दो लिपियों का प्रचार हुआ ईरानियों के कारण ही। एक किसके, ईरानियों के कारण ही, ईरानियों के कारण ही क्या हुआ, एक कौन सा अभिलेख, इस पॉइंट को समझिए। जब ईरानियों के कारण, मतलब ईरानियों से ही भारत ने क्या सीखा, इन्होंने सीखा, भारत के लोगों ने सीखा, मतलब भारत के जो राजा लोगों ने ईरान से ही क्या लिया, एक तरीके से उन्होंने अभिलेख, जो कि अभिलेख होते हैं ना, वो ईरानियों के कारण ही मतलब भारत में ये राजाओं द्वारा बनवाया गया कि मतलब इनकी जानकारी लंबे समय तक चल पाए। इनके ही द्वारा बताया गया कि ईरानियों के मतलब राजा लोग भी पहले अभिलेख का वो करते थे प्रचार, मतलब बनवाते थे कि मतलब ये राजा ने ये बनवाया। इसको देखा देखी भारत में भी अभिलेख का प्रचार दिन प्रतिदिन बढ़ता गया। राजा राजा अपने अपने जो भी काम करते हैं उन अभिलेख उन्हें अभिलेखों में संजोकर रखते हैं। इसके द्वारा भारत में अभिलेखों का किया उच्चारण, मतलब एक तरीके से सभी राजाओं में फैल गया। और एक प्रणाली की भी विकसित हुई थी इनके आक्रमण से, क्षत्रप प्रणाली। ये ईरानियों से सीखी थी। किससे? ईरानियों के द्वारा सीखी गई। ईरानी विकसित। क्या हुआ, जब ईरानी दिन प्रतिदिन आक्रमण करते रहते थे, उसके द्वारा ही छत्र लिपि, क्षत्रप लिपि का क्या प्रणाली का क्या हुई, विकसित किया गया कि ईरानी को आक्रमण से मतलब तंग हो गए थे। ठीक है, इसके बाद जो इसमें लोगों ने देखो, अब जो राजा होंगे, देखो क्या हुआ, अब ये लोग जैसे अभिलेख का प्रचार हुआ ईरानी सीखा, तो कोई ना कोई राजा होगा जिसने पहला अभिलेख बनवाया होगा। ठीक है, इसके द्वारा ये बताया गया, इसके द्वारा बताया गया प्राचीन पारसिक एवं यूनानी में कि दारा प्रथम ने, दारा, इनके बारे में बताएंगे। दारा प्रथम ने कितने, तीन अभिलेख बनवाए। किसने? दारा प्रथम ने क्या किया, तीन अभिलेख बनवाए। वह तून, बेस्तून, वह स्तून, वह स्तून, पोर्सीपोलिस, पोर्सीपोलिस, इनके बारे में भी बताते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। नक्स रुस्तम, नक्शे रुस्तम, नक्शे रुस्तम से इन तीनों अभिलेख से, ये कौन है, तीनों अभिलेख, इन अभिलेखों में यह बताया गया कि भारत का सिंधु नदी के तटवर्ती भाग, सिंध तटवर्ती भूभाग को अधिकृत किया। मतलब दारा सिंह प्रथम ने इस भाग को क्या किया, अधिकृत किया। इन तीनों अभिलेखों में यह बताया गया कि दारा सिंह प्रथम ने इन भागों को क्या किया, इन तीनों भागों से, इन तीनों भाग, इन तीनों अभिलेख में यह बताया गया सिंधु नदी का तटवर्ती भारतीय भाग, भारतीय भूभाग को अधिकृत किया। किसने किया? दारा सिंह प्रथम ने। और इसके बाद दारा तृतीय ने इन्होंने क्या किया, जो भारत पर जो यूनानी आक्रमण कर रहे थे, कर रहे थे, कर रहे थे, तो दारा सिंह तृतीय है जिनके कारण इन्होंने सिकंदर को, किसको, सिकंदर को परास्त किया, परास्त किया। किसको? सिकंदर को इन्होंने क्या किया था, परास्त किया था। और यूनानी आक्रमण को हमेशा के लिए क्या कर दिया, और हाँ सॉरी, ईरानी आधिपत्य को समाप्त कर दिया। किसने? ईरानी आधिपत्य, ईरानी आधिपत्य को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया, समाप्त हो गया। मतलब जो दारा सिंह प्रथम थे, इनके द्वारा यह बताया गया, इनके मतलब इन्होंने बताया कि जब सिकंदर बार बार आक्रमण करके भारत में आता, जीतने के बाद ये आता जाता बना रहता था, कौन से, भारत के स्थलीय मार्ग से। तो क्या हुआ, इन्होंने दारा सिंह तृतीय ने सिकंदर को परास्त कर दिया। सिकंदर को इस ये परास्त इतनी मतलब वो पड़ गई महंगी कि ये ईरान का मतलब कि इसके बाद कोई ईरानी, ईरानी ने भारत पर कोई आक्रमण नहीं किया, ना ही इसको जीतने का प्रयास किया। और इसका सिकंदर का क्या हो गया, ईरानी मतलब ईरान का कौन था, सिकंदर था, जिसका ये जीत समाप्त हो गई, ईरानी आधिपत्य क्या हो गया, समाप्त हो गया। इस चीज़ को पूरी तरह से इन्होंने ख़त्म कर दिया। और ईरानियों की धारा भारत ने क्या सीखा था, ये ईरानी की देन है। ये प्रणाली पारसिकी छत्रिक छत्रप, सॉरी पारसी छत्रप, ये किसकी देन है? ये ईरानी की देन है। इसका उपयोग किस किस ने किया? इसका उपयोग, इसका प्रयोग, इसका प्रयोग किस किस ने किया? इसका प्रयोग भारत में शक ने, भारत में शक और कुषाण, भारत में किसने? शक और कुषाण शासकों के द्वारा किया गया, किया गया। इसका प्रयोग भारत में शक और कुषाण के शासकों ने किया, शासकों द्वारा इसका प्रयोग किया गया। इसके बाद क्या हुआ? दारा सिंह जो देखो अब जो भारत का जो हिस्सा होगा पश्चिमी उत्तर का, उस पर किस किसका? दारा सिंह, दारा तृतीय क्या होगा? अधिपत होगा, क्योंकि उसने सिकंदर को हराया, ठीक है, सिकंदर को हराया, उसके बाद इनका अधिपत रहेगा उसी जगह, क्योंकि देखो कोई भी राजा जीतेगा तो वो भाग को थोड़ी ना छोड़ देगा किसी के लिए कि आओ तुम कब्जा कर लो। इसके बाद, इसके बाद आ, क्या हुआ, और भी बढ़िया मस्त कहानी है, आप लोग सुनिए फ्रेंड्स। वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। जो भी वीडियो में दिक्कत आ रही हो तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। इसके बाद दारा सिंह प्रथम को, सॉरी दारा सिंह तृतीय को, इसको किसने हराया? इसको भी तो किसी ने हराया होगा। ये दारा सिंह प्रथम के बारे में पढ़ते हैं, थर्ड के बारे में पढ़ते हैं। ये कौन था? ये हकनामी, हकमनी शासक था। ये जो ऐसा हकमनी शासक था, ये हकमनी शासक था जिसने सिकंदर को हराया, ठीक है, जिसने किसको? सिकंदर को हराया। जो बस लास्ट पॉइंट था इसका, जिसने सिकंदर को हराया, इसके बारे में बताना जरूरी था। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें।